तो यूनिक ऑनलाइन गुरूप के यूटूब चैनल पर आपका एक बार फिर से बहुत-बहुत स्वागत है हम फिजिक्स में मैं पढ़ रहे थे हमने पिछली क्लास में स्केलर सवेक्टर्स का इसे कॉंसेट है जो हमारा जो अगला टॉपिक्विजिक्स का है यहनी कि फोर्स से मोशन अंडर जो मोशन होते हैं उनको समझने के लिए बहुत जरूरी है तो इसकेलर सब्रेक्टर्स हमने समझ लिया था इसमें समझने के लिए अपने फिजिक्स के बाँगी आगे की कॉंसेट को तो उन में सबसे पहला जो हमारा टूल है वो रिद्फिरेंसियशन मतलब ऐा कि मतलब क्या होताे simple समझगे कि किसी function का change क्या हो रहा है उसका rate मतलब change होने की rate निकालना कैसे function क्या होता है पिछली classes में हमने discuss कर लिया है कि function क्या होता है अगर हम कहा है कि y एक function है किसका function है x का अगर y जो है वो x का function है मतलब कि y है वो x पर depend कर रहा है function होने का क्या मतलब है कि y की value है वो x पर depend कर रही है यह हमने कहां सीखा था यह जो force है वो क्या है वो acceleration का function है मतलब कि force की value है वो acceleration पर depend कर रही है यह आप कह सकते हैं कि acceleration की value है किसी object में वो force पर depend कर रही है और यह हमारा second law था हमारा कि आप जितना force लगाएंगे उतना जादा बढ़ेगा वो acceleration तो क्या था कि a जो था वो ऐसे था मतलब directly proportional था यह जो function हम dependency दिखा रहे है कि वो उस पर depend क करता है हमें second law ने बताया था कैसे डिपेंड करता है वो directly proportional होता है तो function क्या होता है इसका concept हमने वहाँ पर देखा था तो वही अगर हम use कर रहे है कि अगर y x का function है इसका क्या मतलब है यह हम कहेंगे कि y is a function of x या p is a function of q मतलब p जो है इसके यह arrow यहाँ यहाँ पर यह रही ह डिपेंडेंसी डिपेंडेंसी कि मतलब y की जो value है वो x पर depend कर रही है या p की जो value है वो q पर depend कर रही है तो इसका मतलब क्या हुआ कि जब हम x की value में कोई change लाएंगे तो वो हमारे y की value में reflect होगा मतलब कि जैसा हमने लिख दिया y equals आ हमने देखे यहाँ पर हमने जो dependency थी जो हमने दिखाया थे कि y x पर depend करता है उसको हमने एक value में change कर दिया कि कैसे depend करता है y जो है वो x का square है मतलब x का value है उसको आप square कर दें तो आपको y के value मिल जाएगी अब कैसे होगा अगर x 1 रखें इफ x equals 1 अगर x equals 1 रखें तो क्या होगा ज़रा देखते हैं कि अगर x equal 1 रखें तो क्या होगा तो इस से क्या होगा this implies that y equals 1 square equals 1 तो अगर x 1 है तो y कितना है तो x 1 तो y यह क्या imply करता है y भी 1 है x को 2 रखते हैं यह दूसरा condition if x equals 2 तो y क्या हो जाएगा y equals 2 square equals 4 तो यह x equals 2 क्या imply करता है कि y equals 4 अब देखें x की value हमने जब 1 रखी थी तो y की value हमें 1 मिली थी x की value हम 2 कर दें तो y की value 4 हो गई अगर ऐसे ही x की value हम 3 कर दें x equals 3 तो क्या करेगा y क्या हो जाएगा 9 अब देखें जरा हमने x को क्या रखा 1 तो y हो गया 1 x को रखा 2 तो y हो गया 4 और x को रखा 3 तो y क्या हो गया 9 यह क्या शो कर रहा है कि y की जो value है वो x पर depend करती है मतलब x की value अगर आप change करेंगे तो y की value change हो जाएगी और इसी concept को बोलते हैं dependency यानि function इसको क्या लिखते हैं जैसे हमारा आया यह हमारा यहां पर आया था y depends on x यह depends on को क्या लिखते हैं हम इसको हम ऐसे लिखते हैं यह क्या इसका मतलब है this implies that y equals fx अब देखें यहां पर fx जो लिखा है जो यह चीज लिखी है fx इसका क्या मतलब है कि x पे आप कोई operation करेंगे कोई भी particular operation करेंगे जो को operation कहा से define होगा f से define होगा मतलब f यह बताएगा कि आप x पे कौन सा operation करेंगे और उस operation करने के बाद में आपको y की value मिल जाएगी जैसे कि अगर हम आले लिख दें यहां पर इसका अगर value बताना है में तो हम यहां पर लिखेंगे एक example लिखेंगे example क्या लिखेंगे कि f क्या है f of x क्या है जैसे में लिखाने कि y equals f of x मतलब x पे functional है x पे आपको एक particular operation करना है functional मतलब एक particular operation करना है अब यहां पर हम बतारें example में कि f of x मतलब x पे क्या operation करना है x पे operation यह करना है कि f of x क्या होगा x का square कर दीजिए और उसमें 3 add कर दीजिए मतलब x का square करके 3 add कर तो f of x का मतलब यहां पे क्या हुआ कि x पे कोई particular आपको operation करना है, कौन सा operation है यहाँ पे, x का square कर दीजिए, उसमें 3 को add कर दीजिए, तो हमारा fx के value यह आ गया, x square plus 3, और हमारा क्या है, कि y को है, वो f x है, x पे particular operation करने पर y मिल रहा है, x पे हम कौन सा operation कर रहे हैं, उसको square करके 3 plus कर देंगे, तो यही हमारी y की value हो जाएगी, तो यहाँ पे क्या आएगा हमारा, यहाँ से आएगा y equals x square plus 3, जो कि क्या है actually में, f of x है, तो y क्या है, f of x, उसकी value कितनी है, x square plus 3, यही है हमारा function का concept, कि क्या concept हमारा, function का, कि function क्या होता है, ऐसा कोई variable, what is a function, यहाँ पे देखिए, y, हमने कहा, we are saying, y is a function of x, what does that mean, that the value of y depends on the value of x, if we make any changes in the value of x, अगर हम x की value में कोई change करते हैं, कोई बढ़ाते हैं, उसको बढ़ाते हैं, यहाँ कम करते हैं, तो y की value में वो changes दिखेंगे, अब क्या दिखेंगे हो सकता है, x बढ़े तो y घटे, यह x घटे तो y बढ़े, यह x बढ़ने के साथ में y बढ़ रहा है, वो अलग बात है, लेकिन अगर हम x में change करेंगे, तो हमें पक्का y में change आएंगे, तो क्या हुआ, y जो है, वो x का एक function हो गया, तो यह था concept हमारा function का, यह हमारा concept क्या था, function का, कि आप x की value में change करेंगे, तो y में आएगा, तो अब differentiation क्या है, अब हम क्या देखते हैं, कि differentiation क्या है, differentiation क्या है, कि हमें जानते हैं कि अगर y है, वो x का function है, मतलब y जो है, जो है, आप हमारा y है, वो x का function है, ठीक, f of x, मतलब x का function है y, अब हमें अगर यह पता करना है, अमें क्या का starting में differentiation क्या है, differentiation, क्या होता है, process of, क्या हम simple iso लिखने, differentiate करने का मतलब क्या है, differentiate का, finding, differentiate करने मतलब, differentiate करने तो finding the rate of change, rate of change, rate of change, rate of change, of a function, with respect to, wr2 का मतलब, with respect to, पूरा लिख देते हैं, यापे, with respect to, with respect to, a very very small change, very very small, मतलब, बहुत छोटा, very small, इसको क्या कहते हैं, जो actual हम यूज करते हैं, infinite, seemly small, infinite, seemly small, seemly small, मतलब की, बहुत जादा, बहुत छोटा सा value में अगर change करें, small, small change, in value of x, change in the value of x, यह होगा हमारा definition proper, जो हम कहेंगे, कि, एक simple language में क्या सनज़ेंगे, कि differentiation क्या है, अगर हम कहें कि, differentiate करना है, हमको differentiation करना है, तो क्या करना है, कि जो, अगर जो variable है, जिस पे वो function depend कर रहा है, मतलब जिससे है, कि अगर y, is equal to f of x, मतलब y, x का एक function है, x पे depend कर रहा है, तो x एक variable हुआ, और y भी variable है, लेकिन कैसा variable है, x पे depend करने वाला variable है, तो y एक function है, x variable है, अगर y उसका function है, तो क्या कहेंगे, कि, differentiation क्या है, finding the rate of change of the function, मतलब की, finding the rate of change, यह important चीज, मतलब change का rate क्या है, of a function, function मतलब y, function क्या मतलब हो है, y, जो कि depend कर रहा है, कौन सा, depending variable, dependent कह सकते है, dependent variable, यह भी एक variable है, मतलब value change होगी, लिकिन एक dependent है, y जो है, dependent variable है, with respect to a very small, infinite, seemingly small, infinite, seemingly small, infinite, seemingly small, मतलब बहुत ही छोटा, बहुत ही छोटा, एक दर ना के बराबर, है, change है, difference आया है, उसमें, लिकिन बहुत छोटा आया है, उसके respect में, a very small, infinite, seemingly small change in the value of x, इसमें भी change, change in x, मतलब की, अगर x में एक बहुत छोटा सा difference आये, बहुत छोटा सा change आये, तो उसके respect में, y में कितना change आयेगा, इसी rate को हम कहेंगे differentiation, मतलब इसी जो find करनेंगे हम जब, कि यह कितना change आ रहा है, क्या rate में आ रहा है, तो वही होगा हमारा x, कैसे होगा, इसको represent कैसे करते हैं, represent ऐसे कहेंगे, यहां से, represent कैसे करेंगे, ऐसे करेंगे represent, dy by dx, equal something, something क्या मतलब आएगा, कोई variable, कोई function, मान लिजे आ गया, एक function g आगे, ठीक है, यह particular value, कोई value आ गयी, कोई value मान लिजे p आ गयी, यह, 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 d by dx क्या दिखा रहा है यहां पे, dy by dx क्या दिखा रहा है, dy क्या है, a very-very small change in y, dx क्या है, a very-very small change in x, और यह, जो हम divide कर रहे हैं, वो क्या है, उसका rate, जो से हम क्या कहते हैं, कि मान लिजे distance जो है, वो d है, और time कितना लिया, t, तो मतलब इतने distance में इतना time में इतना distance किया और ये क्या आ गया है जब divide करने हो तो क्या आ जाएगा rate आ जाएगा मतलब rate of change of distance with respect to time और ये क्या होता है हमारा speed ठीक ये होता ना speed कि distance कितना change हुआ उसका rate निकाल लो time की change से मतलब distance वाली को time से divide कर दो तो वहां पे भी हम निकालेंगे अगर differentiation में तो अगर y में जो change आया उसको हम x वाले change से multiply कर दें तो हमें क्या मिल जाएगा कि किस rate से change हो रहा है तो हमें वहां पे वो rate मिल जाएगा और उस rate को हम किस से represent करते हैं d y by d x d y by d y मतलब बहुत चोटा change y में d x मतलब बहुत चोटा change x में खीक है तो क्या आगया differentiation का मतलब total overall मतलब क्या आगया differentiation का finding the rate of change of y मतलब y में क्या change हो रहा है किस के respect में x के respect में मतलब अगर हम x में चोटा सा change करेंगे तो y में क्या change जाएगा जैसे कि एक example समझते हैं example से समझते हैं example क्या example लेते हैं कि अगर y वही example लेते हैं चलिए y equals x square suppose y equals x square मतलब x square करना है आपको अब देखिए at x equals 1 जब x 1 है तो y कितना रहेगा y equals कितना हो जाएगा 1 1 का square न 1 square equals 1 तो x equals 1 तो y 1 है अब x equals 1.00001 suppose अब हम क्या देख रहे हैं देखें यहां पर क्या हुआ हुआ x की value 1 है और यहां पर यहां पर क्या लिए हम कुछ देर बाद या कुछ time बाद की x की value हो गई उसमें बहुत छोटा सा change आया यह तो कितना value में एक बहुत छोटा सा change आया बहुत छोटा सा change और उस हिसाब से x की value हमार यह हो गई 1.00001 अब हम देखते हैं कि इसके comparison में y क्या value आएगी तो y क्या हो जाएगा उसमें तो इसका क्या मतलब है इसका हम निकाल रहे हैं यहां पर यह है कि अगर x में बहुत छोटा सा change आया तो y में कितना change आएगा इसका rate इसका ratio मतलब y में जो change आया उसका ratio x के change से और वही process जो रहेंगे इसी process हम कहते है we understand creation clear about differentiation क्या है x में change हुआ तो उसके respect में y में कितना change हुआ यही निकालना यहीं ही capacidad referenciation rate of change of y respect to Covid fiscal capital x अब कैसे निकालेंके जैसे अब यह तो हमें clear हो गया कि निकालेंगे कैसे मतलब यह होता क्या है differentiation आभ है differentiation करेंगे मतलब नीकालें कैसे तो तो, differentiation निकालने का एक तरीका है जिसको हम कहते है, सबसे जो main तरीका है, जो main basic तरीका है, जुसको हम कहते है, फिर्स्ट प्रिंसिपल, principle मतलब differentiation, मतलब finding that differentiation of y with respect to x, x के respect में y के differentiation, using first principle, first principle का क्या मतलब है, using, सबसे पहला क्या हमारा, using first principle, using first principle, first principle मतलब इतना basic तरीका, इसका क्या मतलब है, basic, basic technique, मतलब actual में जो basic technique है, जिसके हम निकालते हैं, उसी को हम कहते है, first principle, आप उसी first principle का use करके, मतलब उसी एकदम, जो primary एकदम technique है, उसका use करके, हमें निकालेंगे, ठीक है, तो क्या है, वो कैसे काम करती है, अब हमें, y equals fx, हमें पता है, यह ध्यान रखेगा, इसका मतलब क्या रखे, y equals fx, कोई डरने वाली बात नहीं है, कि यह क्या लिख दिया गया है, y equals fx, जहां भी लिखा है, मतलब इसका क्या है, जहां भी यह लिखा है, y equals fx, इसका क्या मतलब है, कि हम, हमने क्या किया है, x में छोटा सा change किया है, ने, हमने यहां पे क्या किया है, x में एक छो तो य को हमें निकालना है, फिलहाल क्या है, y जो है, वो f of x है, इसका मतलब क्या है, यह हमको represent क्या करता है, इसका क्या मतलब है, कि y जो है, y depends on x, y depends on x, मतलब y की जो value है, वो x पे depend कर रही है, f of x का क्या मतलब है, f of x यह जो लिखा है, इसका क्या मतलब है, sum operation on x, sum operation on x, मतलब कि x पे हम कोई particular operation करेंगे, और उस operation को मतलब उस, जो procedure हम उस पे process को भी perform करेंगे, उसको हम क्या कहेंगे f of x, वो क्या हो सकता है, example क्या होगा उसका, वही जो अभी हमने example दिया, कि x को square कर दे, f of x का क्या मतलब है, यह एक example है, कि x को square कर दे, उसमें 4 add कर दे, यह एक process हो गया, एक operation perform किया, x की value को हमने लिया, मानली जो value 2 है, उसको square किया, बन गया 4, उसमें 4 add कर दिया, तो क्या हो गया, f of x, आप यहाँ पर देखे, f of x बराबर x square plus 4 है, तो अगर हम यह पे लिते है, f of 2, इसका क्या मतलब हुआ, कि x की जगा पर हमने 2 रखना है, तो f of 2 की value क्या आएगी, 2 square plus 4 equals 8, तो क्या है, simple सा है, f x क्या है, x पर एक operation है, वो कोई भी operation होगा, वो आपको question में दिया रहेगा, कि यह particular operation आपको करना है, f x की यह particular value है, f x की value क्या थी, x square plus 4, तो f of 2 की value हम निकालते है, मतलब 2 का f अगर रखेंगे, मतलब 2 पे यह operation करेंगे, तो क्या हैगा, 2 square plus 4 है नि 8, तो यह बात यह थी, कि x square, अगर हम दिया है, y equals f x, और f x क्या है, x square plus 4, तो कैसे निकालते है, अब हमें जो first principle आपना है, जो जिसको हम कहते है, basic technique, जो हमारा first principle है, वो क्या है, उसको हम निकालेंगे, वो उसको समझेंगे, y equals f x दिया है मैं, निकालने की तरीका क्या है, अब हमको निकालना क्या है, हमको निकालना यहापे क्या है, टास्क क्या है हमारा, तो find rate of, यह ratio of small, हमें find क्या करना है, हमें आपे, small change in y, with respect to, wrt मतलब with respect to, a very small change in x, a very small change in x, हमें आपे find क्या करना है, y में एक छोटा सा change होगा, और उसका ratio x में जो change होगा, उससे निकालना है, निकालने का तरीका क्या है, अब देखिए हमें दिया है y equals fx, हम क्या करेंगे, मान लेजिए, f of, हमें x की जगा पे हमने लिख दिया, x plus delta x, अब देखिए delta x क्या गया, यह निया बंदा को है, निया बंदा यही है, delta x क्या कहा रहा है, delta मतलब, delta आप जहां भी दिखा रहे है, delta जो है, physics में इसको normal use होता है, delta का मतलब दिखाने के लिए change, जैसे अगर मैं लिखेंगे delta v, क्या लिखेंगे, delta v, delta v, इसका क्या मतलब होगा, change in v, क्या शो करेगा, change in v, v कुछ भी होता है, v velocity हो सकती है, v यहां पर अगर, v ऐसे capital लिखेंगे, इसको kinetic energy के लिए यूज करते है, v को, small change, delta का मतलब होता है, delta मतलब होता है change, physics में normally यह समझे लिखेंगे, तो delta x का मतलब something incremented, मतलब कुछ बढ़ गया, मतलब कुछ change आ गया x में, तो अब x में अगर कुछ change आया हम क्या लिखेंगे, y equals f of x, मतलब f of x, जो है y की बराबर है, तो f of x plus delta x, मतलब x पे हम particular कुछ छोड़ा change करेंगे, तो क्या होगो, y पे भी change आएगा, तो suppose उस change को हम लिखेते है, delta y, clear है, क्या लिखा है यह पे, delta y, y plus delta y equals f of x plus delta x, मतलब जब y जो था, वो f of x बराबर y था, तो f में, अब x में delta x अगर हम बढ़ा दिये हैं, change कर दिये हैं, तो y में भी कुछ change आएगा, उसको हम क्या लिखें, delta y से, अब क्या हो जाएगा हमारा, अब delta y क्या हो जाएगा, क्ये बल, delta y निकालना है, delta y की value क्या आजेगी यहां से, सीधा, f x plus delta x, जो भी था, minus y, clear है, क्या किये हम यहां से, हमने क्या किया, y को यहां से उठा करके, इस direction रख दिया, तो sign change हो गया, plus में y था, y negative हो गया यहां पर, अब क्या आगया हमारा इस से, इस process हमारा क्या आगया, delta y आगया, मतलब change in y आगया हमारा, change in x हमें पता ही है, delta x, change in y हमारा पता आगया, अब निकालना क्या है हमें, निकालना क्या है, ratio of change of y with respect to x, मतलब की ratio, अब ratio क्या आएगा, ratio निकालना है न हमें, तो ratio क्या आएगा है यहां पर, ratio तो यही आएगा न, देल्टा y divided by delta x है ना मतलब delta y जो है कितनी change हो रही है y में उसको delta x से हम divide कर दे तो हमें ratio पर से मिल जाएगा और delta y की value क्या है यहाँ पर equal delta y की value में पता है f of x plus delta x minus y यह हमाई delta y की value है और इसको delta x से divide कर दे यह हमारा आ गया ratio यह हमारा आ गया ratio कौन सा ratio यह क्या है डेल्टा y divided by delta x इतना clear हुआ कि नहीं यह में जो इसकी differentiation का जो से बता है आत्मा काएंगे कि जो basic पूरा उसका क्रक्स था वो यही है बस क्या किया हमने एक बार थोड़ा सा करेंगे हमें दिया था हमें दिया था कि y equals f of x y मतलब x के कोई function है जो y के value हमें find क्या करना है यहां पर हमें find क्या करना था तो find the ratio of small change in y with respect to a small change in x हमें find यही करना था कि अगर y में कोई change होता है तो उसके corresponding y में कितना change आए गया उसके लिए हमने क्या किया एक simple सा तरीका अपना है क्या तरीका अपना है कि x में एक particular value change कर दी मतलब x में हमने delta x की change अला दी और फिर उस पर function लगा दिया क्योंकि function एक operation होने के बाद तब y की value निकल रहना है अगर x में change आगया delta x तो y में भी change आगया delta y अब क्या हुआ y की total five value बन गई हो क्या मन गई y plus delta y और वो किसके बराबर है f of x plus delta x फिर हमें simple some mathematics का जो तरीका है कि transpose करने वाला मतलब इसको दाएं पक्ष से दाएं पक्ष ले गए left hand side से right hand side लेकर y को क्यों क्योंकि हम डelta y की value चाहिए थी हमें क्या चाहिए में जो change आया है delta क्या है change दिखा रहा है तो delta y क्या आ गया हमारा f of x plus delta x minus y y इधर आ गया clear है अब फिर हमें चाहिए क्या दिखें step बई चल रहा है पहले हमने change निकाला कि change कितना आया अब हमें ratio निकालना है change का तो ratio क्या होगा delta y by delta x ratio तो ही आया अब ratio कैसे निकाले delta y की सीधा value होती है delta y की value क्या है यहां से delta y की value क्या है f of x plus delta x minus y यही थी ने delta y की value और वहां से इवाइड कर दिया बस हमें क्या मिल गया ratio हमारे basic जो है हमें मिल गया ratio यह हमें मिल गया मतलब delta y by delta x हमें मिल गया अब चूकर देखेंगे previous slide में यहां पर यह इसके पिछे हमने क्या निकाला है infinite similarly small change in x मतलब कि x में अगर बहुत चोटा change हो एकदम चोटा ना के बराबर लेकिन change है बहुत चोटा सा change है उसके corresponding हमें change निकालना है y में और उसका ही ratio निकालना है और उस ratio को हम कैसे दिखाते है देखेंगे यहां पर क्या था आप ऐसे समझ सकते हैं कि डेल्टा क्या होता है डेल्टा कैसे लिखेंगे DELTA डेल्टा यह पर्टिकुलर कुछ चेंज है डेल्टा मतलब क्या हुआ हमने क्या किया इस efqa का यह बहुत चोटा प्सक्राइबंगे इतना चेंज डेल्टा तो जो चेंज हुआ था सब़ोग र Nich मला था ऑप जो कि हमारा चोछ पाँछा चेंजा裡 तो क्या करना पड़ेगा उसके वालिख तो तुशจะ्यवड इतना जब बहुत छोटा सा चेज निकालना है तो हमें क्या करना पड़ेगा delta y by delta x पता है हम क्या करें कि x की value को जो delta x उसको dx बनाई किसी तरह है dx मतलब बहुत छोटा बना दे अब यहां पर math का एक छोटा सा और concept आजाता है क्या concept आता है limits का limit का क्या होता है समझते है अब यहां पर हमें delta y by delta x दिया है step by चलते है step by step delta y by delta x क्या है f of x plus delta x minus y upon delta x यह delta y by delta x है हम क्या करेंगे एक value लेंगे limit लगा देंगे दोनों राइब में limit लगा देंगे limit का क्या मतलब बदाता हम limit extending to zero यह देखे important यहां पर यह हाई यह limit हमने लगा दिया limit extending to zero क्या लगा है हमने limit limit extending to zero यह मतलब समझे लगाना पड़ेगा क्योंकि दोनों बराबन है अगर इधर हम कुछ घटाए तो इधर बठाए उधर उधर अगर यह कुछ भी है जो भी है इसको लगाए तो यह वही चीज इधर लगाएंगे तो इसको बेटर होगा हम next step में लिखें इसको next step में कैसे लिखेंगे इसका क्या मतलब है कि limit अगर हम side limit लगाएंगे extending to zero यह extending to zero समझा रहें क्या होता है delta y by delta x तो इधर भी लगा दे भाईया वही चीज जो भी था पता नहीं क्या है लेकिन कुछ है उस तो है तो limit extending to zero x नहीं extending है delta extending है क्या है हमारा delta x हमें क्या निकालना है x को बहुत छोटा चे निकालना है x का तो delta x को हम 10 to zero कर देते है 10 to zero मतलब क्या है समझते हैं तो यह क्या बन जाए x plus delta x minus y upon delta x बस अब का आ गया और यही value जो यह है क्या है समझेंगे आगे यह नहीं परिशान होना है यह जो value थी limit x plus delta x 10 to 0 delta x delta y by delta x delta y by delta x यही क्या है यही क्या है dy by dx है बस हो गया का बस यही value हुमारी आगे dy by dx इसकी value क्या होगी dy by dx की limit delta x 10 to 0 f of x plus delta x minus y divided by delta x बस यही था हमारा value final value ही था हमें निकाल लगया dy by dx आ गया dy मतलब बहुत चोटा change आ गया आप हमें समझना है यह क्या है हमने अभी तो कर दिया simple काम होता है चला है हमारा आप समझना है कि लिमिट delta x 10 to 0 यह इसका मतलब क्या है तो इसका मतलब समझते है क्या इसका मतलब है limits एक छोटा सा topic और है कि क्या होती है limits क्या होता है जो हम limit लिखते है इसका मतलब क्या होता है simple सा है कोई बड़ी चीज नहीं है limit क्या होती है एक ऐसा concept है कि अगर एक function हमको दिया है function मतलब वही एक variable जिसकी value दूसरे पर depend कर रही है variable हमको दिया है कि y equals f x suppose दिया है यह y और x बहुत आगे इनका राज बहुत चल गया दूसरा यह क्याते है p equals a function g of x ठीक है मतलब p जो है वो x पर depend oh sorry p जो है वो g of f x ही लगते है सई रहाएगा अब इसके लिए यह चलते है y equals f x हम लेते है मतलब y जो है वो x का एक function है simple सी बात है अब limit का मतलब क्या होता है कि यहाँ पर हम कोई value ले ले मतलब x की कोई value होगी suppose x की value में क्या है x square plus 2 suppose f x की value क्या है x square plus 2 हम क्या करेंगे एक limit ले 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 लेंगे आपे limit का मतलब क्या होता है सबस्पाई समझते है यह arrow अभी तो हमें इसको अभी इससे हम dependency दिखा रहा थे सबस्पाई कि यह depend करता है यहाँ पर लिकेन एक्चुल इसका मतलब क्या होता है वह अमने के temporarily उसके थे सिंबल dependency रिखाने के लिए यहाँ पर हम देखेंगे यह इसका मतलब होता है tending to tending to का मतलब क्या होता है जैसे हमने लिग दिया है कि x tending to 0 इसका मतलब क्या होता है कि यह x की जो value है यह 0 के एकदम past past में है एकदम से बहुत past में है 0 के जैसे कि अभी क्या होता था कि अगर हम यह लिग दे x equal 0 यह दोनों अलग है यह दोनों same नहीं है यह दोनों अलग है मतलब अगर हम लिग देंगे x equal 0 तो x का मतलब 0 हो गया मतलब यहाँ पर इसका क्या मतलब है अगर हम लिख दे एक से तो इसका मतलब यही है कि x equals 0, इसका यही मतलब है कि यहाँ पर हम tending to 0 लिखते हैं, इसका क्या मतलब होता है, x की value 0 के बहुत पास में है, इद्धम बहुत पास में है, मतलब इतना चोटा है change उसमें, कि आप उसको infinite, similarly small, बहुत small है, लेकिन है change, इसक suppose, लिखते चाहिए, 1, suppose, अगर x की value यह है, 0.00 इतना सरा करके, फिर 1 है, तो हम यहाँ पर कह सकते हैं, कि यह क्या मतलब है, कि x tending to 0 है, मतलब x की value है, वो 0 के पास पास है एकदम से, 0 के एकदम से पास पास में है, तो tending का मतलब क्या हुआ, tending का मतलब क्या हुआ, कि x की value, मतलब x tends to, suppose, some quantity p, x की जो quantity है, वो p के tend कर रही है, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब यह हुआ, इसका मतलब यह हुआ, the value of x, the value of x is very near to p, तो x tend to p का मतलब क्या हुआ, the value of x is very near to p, मतलब x की जो value हुआ, p के बहुत पास में है, यह हुआ tending to a concept, अब limit में कैसे क्या है, हमने यहाँ पर क्या लिखा, हमने क्यों यही तो लिखा नहीं है, हमने यहाँ पर क्या है, लिखा क्या है हमने, कि limit x tend to 0, limit x tend to 0, suppose हमने लिखा, limit x tend to 0, क्या है, y, बराबर क्या है, limit y की value रिखेंगे, हम x tend to 0, x square plus 2, यही तो था, यही तो था, x square plus 2, तो limit x tend to 0, x square plus 2, इसका मतलब यह हुआ हमारा, कि x को 0 के बहुत pass की value को ही रख दू, और फिन निकालो, कि y की value क्या है, यही है limit का मतलब, limit, मतलब एक ऐसी boundary condition है किसी लगा दू, कि मतलब एकदम से pass में जाकरके, एकदम से उसकी limit, जो है, small होने की, उस पर जाकरके, x की value उतना की pass है, मतलब 0 के बरावर नहीं है, लेकिन 0 के एकदम pass में है, तो हमें निकालना है, कि x की value कितनी आईगी, इस function की value कितनी आईगी, य यहाँ पर हम लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं, 0 सीदा, क्यों, क्योंकि x की value बहुत चोटी है, तो यहाँ पर हम लिख सकते हैं 0 के, x की ज़ना पर हम 0 लिख सकते हैं, और क्या लिख देंगे, यह value आगी 2, मतलब क्या है हमारा limit of x tending to 0, y बराबर कितना है, 2, यह हमारी value आप समझ में आएक आप limit के concept आपको, समझ में आएक कि limit क्या होती है, कि जब हम जो value दिया है, कोई भी value, अगर उस पे हम limit लगा देते हैं, कि इसकी value tending to इतना है, हम याप 0 जरू ने, tending to 1 भी हम दिख सकते हैं, मतलब वो उसके बहुत past में है, तो इस condition पे हम x का, जो y के value न निकालना है, limit वाला हम देखना है, limit में क्या निकालना है, find limit x tending to 3, ये find करो, y के value कितनी है, question हमें ये दिया है, कि limit x tending to 0, y के value find करो, तो यहाँ पे क्या करेंगे, हम simply क्या करेंगे, क्या आएगा, limit x tending to 0, y के value क्या आएगी, x square plus 2 है न, तो x के जाब सीधा 3 रख दो, क्य क्यों, क्योंकि x की value एकदम 3 के पास में है, बहुत पास में है, तो हम आराम से यहाँ पे 3 रख सकते हैं, अभी आपको यह भी बताएंगे हम, कि कहां आप नहीं रख सकते हैं, फिल हां पे आराम से हम रख सकते हैं, क्या जाएगा, 9 plus 2, 11, तो क्या आगा हमारा, limit x tending to 3, limit x t tending to 3, y की value कितनी हा गई, 11, यह है हमारा concept limit का, limit का concept मतलब कि जब x की value या किसी particular की function, जो variable की value, अगर किसी एक value के पास में है, तो हमें y की value निकालनी है, यह हमारा limit, तो यहाँ पे हम का ऐसी situation यहाँ हमारे पास है, तो यहाँ पे हम सीधा चुकि बहुत पास में, आपने दे एसा है value लबब, इससे भी छोटा value, तो delta x, मतलब x tending to 0 का मतलब यह है, यह मतलब 0 की इतने पास में है, आप समझ सकते हैं, अगर आपको लिखना पए, आप लिखेंगे, आप सिधा 0 लिख देंगे, यह 0 है, लेकिन actually में इतना छोटा है value, 0 तो नहीं है, हम इसको equal to 0 नहीं लिखेंगे, गलत हो जाएगा, equal to 0 नहीं है, लेकिन हाँ 0 की बहुत पास में है, तो यहाँ पर क्या अगर सकते हैं, मैं ऐसी condition में, यहाँ पर हमने सीधा उसकी value रख दी, जो limit की है, अब देखते हैं, यहाँ limit रहे और x की हम नहीं रख सकते हैं, suppose नया example हमारे पास है, नया अब आप निकालिए यहाँ पर, अब at x equals 1, निकालिए, at x equals 1 y का होगा, 4 upon 1 square any, 4 upon 1 any 4, तो यहाँ पर यहाँ क्या imply करेगा, at x, यहाँ पर, जब यहाँ पर हम रखेंगे, x equals 1 क्या imply करेगा, y equals 4, और देखे, at x equals 2, क्या imply करेगा, y क्या है, 4 by 2 square, यानि 4 by 4, यानि 1, तो यहाँ पर, x equals 2 क्या imply करेगा, y equals 1, ठीक है, अब यहाँ पर जड़ा यह देखिए, जड़ा इसकी value निकालिए, इसकी value, at x equals 0, अब इसकी value निकालिए, क्या हम कोशिश कोई करेंगे, फिर, y क्या हो जाएगा, 4 upon 0 square, sorry, y क्या हो जाएगा, 4 upon 0 square equal 4 upon 0, अब निकालिए, 4 upon 0 क्या होता है, 4 upon 0 infinite होगा, infinite, यह infinite के symbol है, infinite में था बहुत बढ़ी संख्या, यह बहुत बहुत जादा जाएगा, आप divide नहीं करता हैं कभी, आप 0 से 4 को divide करने कोशिश कीजिए, इसे 1 से 4 को करते हैं, 1 से 4 को करते हैं, तो कैसा करते हैं, 1 4 टाइम्स लेके जाते हैं, 4 हो गया, कट गया, 0 बचा लास्ट में, ठीक, अब हमें यही चीज़ जिरो से करनी है, तो 0 को 4 से डिवाइट किजिए, आप क्या करेंगे, हम 4 टाइम्स लेके गया, क्या आया, 0 4 टाइम्स करेंगे, क्या आएगा, 0, फिर 4 बच गया, चलिए, हम 400 टाइम्स लेके जाते हैं, आप 400, सपोस एक बार में 400 बार लेके चले गया, क्या आएगा यहापर, फिर 0, 4, आप कभी डिवाइट कर पाएंगे, कभी नहीं कर पाएंगे, ऐसे बढ़ता चला जाएगा, आप कुछ भी कोशन में लिख दीजिए, भागफल में आप कुछ भी लिखते चले जाएंगे, आप डिवाइट नहीं कर पाएंगे, मतलब आप रिमेंडर को 0 नहीं ला पाएंगे, शेषफल कभी 0 नहीं आ पाएगा, अगर आप 0 से डिवाइट करना है, अब देखे, इस कंडिशन में, अगर आपको फिर लिमिट दी हो, अब यहाँ पर देखे, समझदारिक बात क्या आई, अब y equals 4 by x square यह हमें दिया है, अगर इस पर हमें दिया है, अगर इस पर फाइंड करना है, हमें क्या क्या दिया है, फाइंड, अब यहाँ पर आप करते हैं, 4 by x square यही था, तो क्या लेते हैंगे हम, 4 by, अगर हम पिछली बार हम क्या कर रहे थे, कि टेंडिंग टू जीरो है, मतलब बहुत जीरो के बहुत पास है, तो हम सीधा जीरो लिख देते थे, यहाँ पर आप सीधा जीरो रखके दिखाईए, तुरंत value के आ जाएग हम फिजिक्स के लिए, तो limit हम यहाँ पर चब यूज़ करेंगे, तो limit हम यहाँ पर यूज़ नहीं कर सकते हैं, फिर हमें कुछ और तरीका निकालना पड़ेगा, जिससे हम यहाँ से 0 हटापाईगा, मतलब x को अगर नियूमिरेटर में लेके जाए, तो फिर हमाई समस्या निकालनी है कब जब उस variable की value उतने उस function दिया है उसके value उसके पास में हो जैसे हमने क्या दिया है कि x 10 to 0 तो y निकाली है मतलब आप y की value तब निकाली है जब x की value 0 के बहुत पास में है यही मतलब है हमारा किसका मतलब है differentiation में जो हमने अभी लिखा limit का, यह देखे है, हमने अभी क्या लिखा, limit delta x 10 to 0, delta y by delta x बराबर हमारा क्या आगया था, यह चीज, अब limit delta x 10 to 0 क्या है, कि मतलब delta x की जो value है, वो हम 0 के आसपास लेके जाएंगे, एकदम 0 के पास बहुत छोटी value लेके जाएंगे, जैसे वो था 0.0000001, उसी के आसपास लेके जाएंगे, फिर हम देखेंगे कि यह ratio हमारा value कितना आ रहा है, और वहाँ पे हमारा value आएगा, उसी को हम यह बोलेंगे, वहाँ पे हमारी value आएगी ratio की, वह हमारी यह, dy by dx, और उसकी वहली फिलहाल हमारी पास कितनी आई, limit तो हम रह दी हहां पर, limit डिल्टा एगी ratio एतना आया, यह है हमारा value आया जो हमारा limit रखने के बाग में, समझ में आया, basic हमने क्या किया, बस वही, function का आपने रखा, function हमाई, function हमारी, function हमारी दिया था, y equals fx दिया था हमारा, इसको छोटा कर लेते हैं, हमारा function क्या दिया था, y equals fx निया था तो हमने क्या कियाtrl Piece में चोटा सा चेंज लाए हम देल्टा X एक्स में क्या किए चोटा सा चेंज लाए डेल्टा एक्स और उसके कर्रस्पोंदिंग हम देल्टा चौन निकाल लियाए shelter मतलब delta x 0 के आस पॉसली लिया, वहां से हमारा value है, dy by dx, यह है हमारा differentiation, मतलब y की value, dy by dx जो में निकाला है, मतलब rate of change of y with respect to x, अब यह आपको clear हो गया, कि यह ऐसे निकालना है, और इसे को बोलते हैं, first principle से निकालना, और clear इसको कैसे होगा, जब example से निकालना है, example, अपना पुराना अला example है, एक बार थोर दोहरा लेते हैं, differentiation की मामले में, क्या था पुराना example हमारा, y equals x square plus 2, यही था ना, यह x square खाई लेके चलते हैं, फिलहाल, y equals x square, यह लेके चलते हैं, यह y equals, अभी एक और example, एक निया example हो रहते हैं, y equals x, एक बेसिक से example, y equals x, मतलब y की value जो है, वो x की बराबर है, आप x1 रखेंगे y1, x आप 2000 रखेंगे y 2000, तो y बराबर x, इस पे हमने निकालना है, हमें क्या निकालना है, क्या है, point, question क्या है, point dy by dx, point dy by dx, हमें question यह दिया है, कि dy by dx, point क्या है, मतलब rate of change of y with respect to a very small rate of, very small change in x, यह निकालना है, हमको, अब first principle वाला करते हैं, क्या है, तो blue यहाँ पर color use करते हैं, given क्या है हमको, simple जो normal तरीका follow करते हैं, given y equals x, ठीक है, तो, क्या लिखेंगे, for a small change, for a small change in x, y में, x में delta x add करेंगे, ठीक है, जो f हम लिखेंगे, वो यहाँ पर f का value यही आगा सीधा, f of x का मतलब क्या है, सीधा x यहाँ पर दिया है, तो y के आगया हमारा, x plus delta x, ठीक है, यह y की value हमारी आगई, अब y की value यहाँ पर चुकि, x में हमने change किया delta x, तो y में भी particular change आ गया, उसको हमने क्या लिख दिया, plus delta y, मतलब, x में हमने change किया delta x का, तो y में change हो गया delta y का, अब हमें चुकि क्या करना है, यहाँ से हमें delta y निकालना है, ratio निकालने के लिए, वो ही था, कि हमें पहले y plus delta y आ गया, हमें delta y निकालना है, तो क्या transpose करेंगे, तो delta y क्या आएगा यहाँ पर, x plus delta x minus y, ठीक, x plus delta x minus y, और यहाँ पर y की value रख देंगे, यहाँ पर क्या लिखेंगे, putting y equals x, क्यों, कहां से रख दी हम यहाँ से रख दी है, हमको आप question में आप नहीं दिया है, कि y जो x के बराबर है, तो यहाँ पर हम वही लिख देते हैं, y को क्या लिख देते हैं, y equals x हम अगर लिख देंगे, तो क्या बन जाएगा, delta y क्या हो जाएगा हमारा, x plus delta x minus x, y की जगा हमने x लिख दिया, y x से बराबर था, x से x cancel out, तो क्या आया, delta y बराबर delta x, वही चीज़, कि अगर y x के बराबर है, तो y में जो change आएगा, वह x में change के बराबर आएगा, simple सी बात है, अब यहां से ratio निकाल लेते हैं, तो यहां पर क्या बलाएगा, delta y by delta x, कितना आएगा, 1, x को यहां पर लेके गया, 1 आगया, अब हमें निकालना है, अब limit ले लेते हैं, limit के लिखते हैं, limit delta x tending to 0, delta y by delta x निकालेगे, तो यहां भी y वही करना पड़ेगा, उस side में, उस side में वही करना पड़ेगा, तो लिख देते हैं, limit delta x tending to 0, 1, इधर 1 ही क्या लिख है हमारे पास, अब 1 हमने लिख दिया, अब देखिए, यह जो value थी, केवल इतनी value, यह जो value थी हमारी, limit delta x tending to 0, delta y by delta x, यह हमें तो पहल से पता है क्या होता है इसका value, इसका value होता है, dy by dx, इसका value क्या होता है, dy by dx, और यह हमें निकालना था, बस अब इधर का मामला हम अपना काम करने, हमारा पूरा question solve, इधर का निकालना, आब हमें क्या है, limit लगा दिया है, delta x tending to 0, मतलब की x की जो value है, delta x की जो value है, वो 0 के आस-पास रखिए, आप रख देते हैं भाईया, क्यों, जहां पर delta x कहीं है ही नहीं, तो delta x की value रखने कोई मतलब भी नहीं बनता, तो यह क्या आएगा, simple 1, क्यों क्यों तो एक constant है, आप delta x यहां पर रखेंगे, जिब delta x है ही नहीं, तो क्या आ गया हमारा, dy by dx सीधा 1 आग य को इधर transpose करके, और फिर y के value यहां पर हमने रख दिया, y की value थी, य की value क्या थी, x, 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 x cancel out हो गया, तो delta y की value आगई, delta x, और फिर ratio आपने लिका लिए, delta y by delta x बराबर 1 आया, फिर क्या किया, limit रख दी हमने, limit रख दी कि delta x 10 इंट जिरो, तो delta x 10 इंट जैसा ही हमने value यहां पर इस side की value क्या गई, 1, मतलब कि अगर y equals x है, इसका थोड़ा मतलब समझे, यह अपने mathematics से तो निगाल लिया पूरा, कि अगर y is equal to x, तो delta y by delta x, मतलब d y by d is equals 1, इसका मतलब क्या है, यह कहना क्या चाहता है, यह equation जो यहां पाया है, इसका importance यह है, यह equation यह कहना चा change करेंगे, और x में अगर, x में अगर हम छोड़ा सा small change करेंगे, तो उसकी corresponding y में भी change आएगा, उसका ratio 1 होगा हमेशा, मतलब कि अगर हमने x में change कर दिया, मान लिजे 3 का, तो y equals x है, तो x मान लिजे पहले 1 था, y भी 1 रहा होगा, अब x में हमने change कर दिया 3 का, तो y में कितन change आएगा, 3 का, अब change कितना आया x में, 3, y में 3, और x और क्या हमारा, delta y पर delta x क्या आएगा हमारा, y में कितना change हुआ, 3 का change हुआ, और x में कितना change हुआ, 3 में change हुआ, बराबर 1, clear है, अब इसको आप ये change है, हमने अभी 3 लिखा, बहुत बढ़ी value, आप इस change को बहुत छो होगा, ये क्या बता रहा है, इसका physical meaning क्या है, कि आप जिस आप से x में change करेंगे, एकदम उस ही आप से y में change होगा, आप जो value change इसमें रखेंगे, उतना ही change y में आ जाएगा, तो दोनों का ratio हमेशा 1 रहेगा, ये दोनों बराबर रहेंगे, इसका क्या मतलब है को निकाल सक example, तो एक example दूसरा और क्या करेंगे, एक example और लिखते हैं, example, क्या लिखेंगे, y equals अवना जो पुराना वाला example, x square plus 2, ये प्यारा example था, फिर से इसको करते हैं, अभी y equals x पे हमने किया, अब y equals x square plus 2 पे करते हैं, क्या करना है हमें, हमें करना क्या है, हमें, to find dy by dx, ये हमें find करना है, अब क्या करेंगे, सीधा, y plus delta y, मतलब y में एक change आएगा, delta y कब, जब x में एक change आएगा, x plus delta x, अब चुकि क्या आए, x में change आएगा, x में change आएगा, x में change delta x आया, तो total क्या variable बनेगी, x plus delta x, इसका square, plus 2, तो y plus delta y क्या आए, x plus delta x का square plus 2, ठीक, x plus delta x का square plus 2, तो ये हमारा आए, y plus delta y, अब हमें के बाद क्या चाहिए, पुराना वाला example सो समझे, क्या चाहिए हमें यहां से, delta y, delta y क्या आएगा, y को इधर लेके जाए, y को इधर कैसे लेके जाएंगे, x plus delta x का whole square, plus 2 minus y, है ना, y को इधर लेके जाए, आब हम क्या आएंगे, यह square वाला term है, x plus delta x का whole square, इसको expand कर देंगे, क्या कहेंगे, using formula, using, कौन सा formula, a plus b का whole square, क्या होता है, a square plus, क्या value होती है, इसकी, a square plus 2ab plus b square, यह value होती है, a plus b का whole square की, यहाँ पर use कर लेते हैं, तो क्या आएगा, यहाँ से क्या आएगा, a plus b square का formula हम भी उसकरेंगे, a plus b का whole square, तो क्या आता है, a square plus 2ab plus b square, यहाँ पर आगया हमारा, delta y क्या आएगा, delta y equals, x square plus 2 into x into delta x plus delta x k square minus y यहां कहीं delta y के value अब देखिए y के जो value आया है हमने क्या रखा है फिर वही जैसे उसमें क्या था putting अब हमें पहले तो दिया ही था y equals x square plus 2 यहां पर x square plus 2 है यहां पर 2 है यहां पर 2 है तो यहां पर 2 लिखना हमें भूल गया है तो यहां पर 2 था यहां पर क्या था यहां पर पुटिंग फिर क्या करेंगे, x क्या पूट कर रहे हैं, y equals x square plus 2, यह value हम पूट कर रहे हैं, y हमें यहां पर लिखा है, अब y के जगा हम फिर लिख देंगे, x square plus 2, तो क्या जाएगा हमारा, delta y कितना जाएगा, delta y हमारा कितना जाएगा, x square plus 2 into x into delta x plus delta x square plus 2 minus x square minus 2, देखें कैसे कि हमने एक बार में कर दिया, x square plus 2 था, minus sin bar था, अंदर multiply हो गया, क्या आगे हमारा, minus x square minus 2, अब देखें बस यहां पर, x square से x square कर गदेगा, क्योंकि हो plus से minus, plus 2 से minus 2 कर गदेगा, यहाँ पर क्या बचा हमारा केवल, 2 into x into delta x plus delta x whole square, ठीक है, यह value हमारी आई, अब देखिए, delta y की value, यह हमारी क्या आई, यह value हमारी क्या आई, delta y की value, हमें हम निकालना क्या है, simple सी बात है, निकालना क्या है हमें, हमें निकालना आई, delta y by delta x, तो हमें delta y यहाँ से आया, delta y by delta x और निकालते हैं, कि क्या करेंगे, divide कर देंगे, यह हम कुछ steps भीच में लिखते जा रहे है, dividing, equation, पूरी equation को हम इससे divide कर को delta x से divide कर दिए, क्या आईगा हमारा, delta y, क्या आईगा हमारा है हमें, value क्या आईगी, delta y by delta x, क्या आईगा हमें, delta y by delta x की value क्या आईगी, 2 into x into delta x, plus delta x का whole square, whole divided by delta x, ठीक, अब देखिए, यह कहां पर तोड़ देंगे हम, कैसे तोड़ेंगे, 2 into x into delta x, upon delta x, यह आपको identity पता होगी रहे है, formula एक simple सा trick है, तरीका है, क्या है, कि अगर p plus q divided by r, अगर यह लिखा है, क्या हम यहाँ पर use कर रहे है, कि p plus q divided by r है, तो इसको हम क्या लिख सकते है, p by r plus q by r, यह लिख सकते हैं, p plus q divided by r, क्या लिख सकते हैं, p by r plus q by r, ठीक, वही को हम use कर रहे हैं आपके, क्या कर रहे हैं, हम वही को use कर रहे हैं, उसी चीज़ को use कर रहे हैं, यह लिखे हम यह आपके, 2 into x plus delta x by delta x plus delta x square by delta x. दोनों तरफ हम उसको divide कर दिये. और ये कहा है गया हमारा? delta y by delta x. ये value. delta x से delta x cancel out हो गया. और delta x से delta x square की power cancel out हो गया. तो यहां से क्या बचा? यहां से क्या बचा हमारा value? 2 x plus delta x. ठीक. 2 x plus delta x. यहां से क्या आया? अब फिर क्या अगरते है? delta y by delta x तो आ गया. हमें बहुत छोटा वाला निकालना है. तो क्या कहेंगे? लिमिट ले लेंगे. क्या करेंगे? लिमिट. delta x टेंड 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 तो 0. delta x की value, 0 के अउत तरफ tend हो रही है. मतलब 0 के आस पास जा रही है. तो delta y by delta x बराबर क्या हो जाएगा? 2 x 2 x 2 x plus delta x और इसमें भी हम limit ले लेंगे, इसमें भी क्या ले लेंगे, यहां पहला लेंगे, limit, delta x tend to 0 2 x plus delta x, आप देखें, वही वाली बात, delta x हमारा है हाँ कही, denominator में तो है नहीं, हर में तो है नहीं, तो हम इसलिए delta x को 0 रख सकते हैं, कोई समस्या नहीं करेगा हमें, हम delta x 2 की values की 0 के आस-पास है, तो हम delta x को 0 रख सकते हैं, तो क्या आ जाएगा, यह 2x plus 0, delta x को सुधा 0 होती है, equals 2x, है न, 2x plus 0 क्या आ जाएगा, 2x, कुछ और तो नहीं आएगा, 3 plus 0 क्या होता है, 3 plus 0 3 होता है न, तो उसी हिसाब से, 2x plus 0 क्या आएगा, 2x, तो क्या आएगा हमारा, अब यह value देखिए, limit delta x tending to 0, delta y by delta x, इसकी value क्या होती है, इसकी value क्या होगी, dy by dx, बस आ गया हमारा, यह basic first principle से हम चल रहे हैं, एक तम जो 0 वाला principle है, dy by dx कितनी आए, 2x, यह हमारा final आया, हमने कुछ नहीं किया है, पर simple सा basic steps को कुछ follow किया है, कौन से steps से, उपर देखते जाएगे, इसको छोटा करते पहले, एक तो छोटा थोड़ा सा करते हैं, अब देखे, दिख रहा है आपे, क्या करते हैं, y equals x square plus 2 था, तो dy by dx हमें निकालना था, यह देखे, और और बड़ा करते हैं, dy by dx निकालना था, क्या किया, y, basic step, x में change किया delta x, और y में change किया delta y, y, वहां से उसको फिर expand किया formula लगा के, a plus b का whole square वाला, और वहां से हमारा delta y की value आ गई, फिर delta y वाली value को हमने फिर delta x से divide कर दिया, और delta x से divide करने के बाद, हमारा जो value आई, और delta y by delta x, वह कितना आया यहां पे, यहां पे expand करके, divide कर 2x plus delta x, फिर हमने limit ले लिए, limit ले ले लिए दोन तरफ, तो delta y by delta x को limit जो हमने लिए, क्या limit यहां पी लिए थी, delta x standing to 0, और यहां पी वही limit ले लिए थी, क्या आगया हमारा, dy by dx final, और यही है वो rate, differentiation इसी को कहते है, आप क्या निकालना है, आपको differentiation करना है, मतलब आपको यह rate निकालनी है, यही बस, यह rate निकालनी है आपको, कि delta y, मतलब dy by dx क्या है, मतलब small change in x, and small change in y with respect to a very small change in x, क्या आगया, 2x, यह कब से आया है, यहां पर आप लिख सकते हैं, समझने है, चूंकि वो बहुत पीशे चूट गया, इसको हम लिख सकते हैं, क्या था हमारा, y equals x square plus 2 था, ठीक है, y क्या था, x square plus 2 था, तो dy by dx क्या है, 2x, तो यह था हमारा basic first principle से समाहने वाला, यह हम इस class में यही पर रोखते हैं, अगली class में हम इसको generalize करेंगे formula को, मतलब अभी हम तो example लेकर चल रहे हैं, कि y equal to x किये, फिर y equal to x square plus 2 किये, वहां पर different cases में हम dy by dx find किये, अगली class में हम इसको generalize करेंगे, कि मतलब y की जो value है, उसको general value लेकर चलेंगे, मतलब अगर x की power n है, suppose x की power n है, अभी x की power 2 थी, x की power 1 थी, x की power n है, तो उसके क्या formula आएगा, कैसे आएगा, वह हम निकालेंगे, तो आखी class के लिए इतना ही, अगर आपको कोई समस्या हो, कोई doubt हो, तो आप comments में बूछ सकते हैं, अगली classes में उनका solution हो जाएगा, thank you.